दोस्तो सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को चायल्ड पॉनुग्राफी पर बड़ा फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया कि चायल्ड पॉन देखना या उसे स्टो करके रखना भी आक्सों एकट और आईटी कानून के तहत अपराद है। Chief Justice D.Y. चंदरचूर और Justice J.B. पारदिवाला की बैंच ने ये फैसला सुनाया है। Supreme Court ने फैसला मदरास High Court के फैसले को चुनोती देने वाली याचिकाओं पर दिया है। मदरास High Court ने अपने फैसले में कहा था कि चाइल्ड पोनोग्राफी देखना या रखना अपराध के दाइरे में नहीं आता। High Court के इस फैसले को कई एंजियों ने सुप्रीम कोर्ट में चुनोती दी थी। इससे पहले इसी साल अपरल में इसी मामले में सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने टिपनी की थी कि बच्चे का पोन देखना शायद अपराध ना हो लेकिन पोनोग्राफी में बच्चे का इस्तिमाल होना अपराध है। अब सुप्रीम कोर्ट ने मदरास हाई कोर्ट के उस फैसले को रद कर दिया है। ये भी कहा था कि आरोपी को पोन देखने की आदत थी लेकिन उसने पहले कभी चाइल्ड पोन नहीं देखी थी। नहीं उसने डाउनलोड किया वीडियो किसी से शेयर किया था। के स्रद करते हुए हाई कोर्ट ने कहा था कि अपरादी को पोन देखने की लथ है और उन्हें सजा देने की बजाए जागरूप करना चाहिए। हाई कोर्ट ने ये तर्ग दिया था कि आरोपी ने केवल चाइल नहीं किया था। आए जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर क्या कहा। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पोक्सो एक्ट की धारापंद्रा के अनिसार चाइल्डपोन देखना, रखना, प्रकाशित करना या उसे प्रसारित करना अपराद है। ने अपने फैसले मे जबकि धारापंद्रा तीन में कारोबारी मकसद से चाइल्डपोन को स्टो करने को अपराध के दाइरे में लाती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पोक्सो एक्ट के सब सेक्षन एक, दो और तीन एक दूसरे से अलग है। अगर कोई मामला सब सेक्षन एक, दो और तीन में नहीं बनता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो मामला धारा-पंद्रा के अंतरगत नहीं आता आए जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर क्या सुझाव दिया दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अदालतों को अपने फैसले में चायल्ड पोनोग्राफी शब्द की ज जुड़े कानूनी और नेतिक प्रभावों की जानकारी शामिल हो सुप्रीम कोर्ट ने सुझाव दिया कि केंद सरकार एक एक्सपर्ट कमेटी बना सकती है जो सेक्स एजुकेशन का एक सिस्टम तयार करे कोर्ट ने स्कूलों को सलाह दी कि कम उम्र से ही बच्चों को पोक् प्राइवेट स्पेस में पोन देखना अपराध नहीं है पिछले साल एक मामले में फैसला देते हुए केरल हाई कोर्ट ने कहा था पोनोग्राफी सदियों से प्रचलित है लेकिन आज के नए डिजिटल युग में और ज्यादा सुलब हो गई है बच्चों और बढ़ों की उंगलियों पर ये मौजूद है लेकिन सवाल ये भी है कि अगर कोई अपने निजी समय में दूसरों को दिखाए बगर पोन वीडियो देख रहा है तो वो अपराध है या नहीं दोस्तों अदालत इसे अपराध के दाइरे में नहीं ला सकती क्योंकि ये व्यक्ति की निज में घुसपैट करने के बराबर होगा इससे पहले 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में कहा था कि निजी स्पेस में पोन देखना गलत नहीं है सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि अकेले पोन देखने में कोई बुराई नहीं है लेकिन चायल्ट पोनोग्राफी या महि खिलाओं के खिलाफ बलातकार या हिंसा से जुड़े अश्लील कंटेंट को देखना या इकठ्था करना अपराध के दाइरे में आता है। पोन कंटेंट देखने, डाउनलोड करने और वाइरल करने पर पहली बार तीन साल की जेल और पांच लाक रुपे के जुर्माने की प्रावधान है। पहली बार पकड़े जाने पर पांच साल जेल और दस लाक के जुर्माने की सजा होगी। दूसरी बार पकड़े जाने पर साथ साल जेल और दस लाक रुपे का जुर्माना चुकाना होगा। इसी तरह भारतिय न्याय सहिता की धारा 294, 295 और 296 में भी सजा का प्रावधान है। धारा 294 के तहट अशलील वस्तूओं को बेचने, बांचने, प्रदर्शित करने या प्रसारित करना अपराद है। ऐसा करते हुए पहली बार पकड़े जाने पर दो साल तक की जेल और पांच हजार तक का जुर्माना लग सकता है। दूसरी बार पकड़े जाने पर पांच साल तक जेल और दस हजार रुपय का जुर्माना लगाया जा सकता है। जबकि धारा 295 के तहट किसी बच्चे को अश्लील वस्तु दिखाना, बेचना, किराये पर देना या बातना अपराद है। ऐसा करने पर पहली बार दोशी पाए जाने पर तीन साल तक की जेल और दो हजार रुपय की सजा का प्रावधान है। दूसरी बार दोशी पाए जाने पर साथ साल तक की जेल और 5,000 रुपय के जुर्माने की सजा हो सकती है। 14 में प्रावधान है कि अगर कोई व्यक्ती बच्चे या बच्चों को अशलील कंटेंट के लिए इस्तेमाल करता है, तो उसे 7 साल तक की जेल की सजा हो सकती है। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहें।